हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका आपके अपने चैनल shailesh PeepliLive में। मैं आपका अपना बंदा आशा करता है आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, चुस्त होंगे, तंदुरुस्त होंगे, खुश होंगे और सबसे बड़ी चीज अपनी फैमिली और अपने माता पिता का ध्यान बहुत अच्छे से रख रहे होंगे। गाइस आज आप मेरा एक काम करिएगा, जो लोग मेरा ये वीडियो देख रहे हैं, जब अपने ऑफिस से या दोस्तों से या पार्टी से, वो चाहे लड़का हो या लड़की, घर वापस आइएगा, अपने माँ बाप के पास जाके बैठिएगा, उनसे बोलिएगा, पापा मम्मा आज मैं इतना परेशान हो गया, या आज शेड्यूल इतना हेक्टिक हो गया, या मुझे ये परेशानी है। जब वो अपना हाथ आपके सर पे रखेंगे ना, पूरी परेशानी, पूरी चिंता और पूरी टेंशन यूं गायब हो जाएगी। आज भी वो हमारी चिंता करते हैं, क्या हुआ उनके हाथ पैर ठीक से नहीं चलते हैं, उनका लड़का और लड़की है ना, उनको सहारा देने के लिए अपने फर्ज से मुंह मत मोड़िए। जैसा हमारे बच्चे सीखेंगे, देखेंगे, हमको हमारे बुढ़ापे में दस गुना लौटाएंगे। और फिर देखिए, जिस घर में माँ बाप खुश रहते हैं ना, खुशियां बरसती हैं, भगवान भी तरसते हैं उस घर में आशीर्वाद देने के लिए। ये मेरा अपना अनुभव है। जो लोग अपने माता पिता का ध्यान बहुत अच्छे से रखते हैं उनको इस भाई का बहुत बहुत धन्यवाद। तो गाइस आज हम बात करेंगे एक ऐसी इलेक्ट्रिक फोर व्हीलर के बारे में जो सात मार्च को लॉन्च होने वाली है। क्या सात मार्च को वो भारतीय मार्केट में लॉन्च होगी, ये तो आपको वीडियो देखने के बाद पता लगेगा। लेकिन आपको ये बता दूं, वो एक बार चार्ज करने में लगभग 600 से 700 किलोमीटर की रेंज देती है। उस कंपनी का नाम बताने से पहले जो सब्सक्राइब का बटन है इसको दबा के भाई के चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। पुराने नए लोग कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। और अब आप अपने इस भाई को ज्वाइन भी कर सकते हैं, ज्वाइन का बटन दबा के। जी हाँ, उस कंपनी का नाम है BYD। अब BYD की इलेक्ट्रिक गाड़ियां क्या भारतीय सड़कों पर दौड़ने के लिए तैयार हैं? कितने की आती हैं, अंदर उसके क्या क्या है, फीचर्स में क्या है, इंटीरियर में क्या है, ये सब तो आपको वीडियो देखने के बाद पता लगेगा। आपका भाई बस इतना चाहता है जब शोरूम जाए आप तो सवाल आप पूछे वो नहीं, क्योंकि गाड़ी कमाई आपकी है, वेस्ट नहीं होनी चाहिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं। गाइस, चीनी कंपनी BYD ने कम वक्त में भारतीय बाजार में अपना नाम कमा लिया है। electric car बेचने वाली ये कंपनी इंडियन मार्केट में byd auto 3 और E6 electric car बेच रही है। अब इस लिस्ट में BYD seal sedan का नाम शामिल होने वाला है। कंपनी ये इलेक्ट्रिक सेडान 5 मार्च को लॉन्च करने वाली है। देश के बाहर इस कार को बेचा जा रहा है। इसका डिजाइन ओशन से इंस्पायर्ड है। कंपनी का दावा है कि सिंगल चार्ज पर यह गाड़ी 700 से 750 किलोमीटर की रेंज देगी। भारतीय बाजार में इसका सीधा मुकाबला Hyundai Ioniq 5 और किया की EV6 electric कारों से होगा। चलिए सील electric car के बारे में आपको डिटेल में बताते हैं। BYD seal की लंबाई 4800 mm, चौड़ाई 1875 mm, टेस्ला के मॉडल 3 की तुलना में ये 106 mm ज्यादा लंबी है और 26 mm ज्यादा चौड़ी है। टेस्ला मॉडल 3 की लंबाई चार हजार छह सौ चौरानवे mm, चौड़ाई अठारह mm और ऊंचाई चौदह mm है। मॉडल तीन का व्हील बेस अट्ठाईस mm, जबकि BYD seal का व्हील बेस 2920 mm है। कुल मिलाकर यह टेस्ला मॉडल तीन की तुलना में बड़ी है। इसकी कीमत को लेकर अभी कोई ऑफिशियली कमेंट नहीं आया है, लेकिन माना जा रहा है इसकी एक्स शोरूम कीमत 50 लाख रुपए के आसपास हो सकती है। BYD ने अपनी इस इलेक्ट्रिक सेडान सील में भी ब्लेड बैटरी टेक्नोलॉजी का उपयोग किया है। इसमें दो बैटरी पैक का उपयोग किया जाता है, जिसमें पहला इकसठ दशमलव चार किलोवाट यूनिट और दूसरा बयासी दशमलव पांच किलोवाट यूनिट पैक का होगा। इकसठ दशमलव चार किलोवाट यूनिट बैटरी पैक के साथ कार 550 किलोमीटर की रेंज देगी। वहीं बयासी दशमलव पांच किलोवाट यूनिट पैक के साथ ये कार 700 से 750 किलोमीटर की रेंज देने में सक्षम होगी। यह भी माना जा रहा है कि कंपनी इसमें 110 किलोवाट और 150 किलोवाट तक के बैटरी ऑप्शन दे सकती है, जिसमें डुअल मोटर सेटअप की गई है। कंपनी का कहना है कि यह कार 3.8 सेकंड में 0 से 100 किलोमीटर प्रति घंटे की टॉप स्पीड पकड़ सकती है। BYD seal में भी 15.6 इंच का इंफोटेनमेंट डिस्प्ले मिलता है। इसमें ड्राइवर को 10.25 इंच का डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर और हेड अप डिस्प्ले मिलता है। फ्लोटिंग टच स्क्रीन में सेंट्रल एसी वेंट्स द्वारा ड्राइव सेलेक्टर और स्क्रॉल व्हील के साथ नीचे विभिन्न ड्राइव मोड्स का चयन करने के लिए फ्लैग किया गया है। सेंटर कंसोल में heated wind screen, audio system के लिए वॉल्यूम कंट्रोल के साथ साथ दो वायरलेस चार्जिंग पैड जैसे एडवांस फीचर्स भी मिलते हैं। इसके अलावा कूपे जैसे all glass roof, flush fitting door handle, चार boomerang shade LED day time running lights, split headup design और रियर में एक फुल चौड़ी एलईडी लाइट बार मिलेगी। तो गाइज ये बात हुई BYD electric car की। कीमत थोड़ी सी ज्यादा है, आपकी जेब पर थोड़ा सा भार ज्यादा पड़ेगा, लेकिन आपको रेंज भी दो मिल रही है। पहली रेंज 500 किलोमीटर की और दूसरी रेंज 700 से 750 किलोमीटर की, तो कीमत थोड़ा ऊपर नीचे जरूर होगी। क्या आपको ये गाड़ी पसंद है, लेना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा, कमी जरूर बताइएगा, ताकि आपका भाई नेक्स्ट वीडियो में उस कमी को दूर कर सके। और प्लीज गाइस आपसे आपका भाई रुपए पैसे की डिमांड या इस गाड़ी की डिमांड बिल्कुल भी नहीं कर रहा है, क्या मांग रहा है गाइस, बस ढेर सारा अपनों का साथ, छोटों का प्यार, माताओं बहनों का आशीर्वाद, बड़ों के आशीर्वाद के नाम पे सिर्फ और सिर्फ अपने इस चैनल का सब्सक्रिप्शन मांग रहे हैं तो भाई के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेशन के साथ, नई गाड़ी के साथ, दिन की शुरुआत के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।